Bigg boss OTT 3 के आज के एपिसोड में हमें देखने के लिए मिला। गार्डन एरिया में Naezy, Shivani, सना मकबूल, विशाल सभी बैठकर बातचीत कर रहे होते हैं, जहाँ पर Shivani कहती हुई नजर आई कि वो सभी चीजों में मजाक मस्ती करती हैं। यहाँ पर Naezy Shivani को एक एडवाइस देते हुए नजर आते हैं कि उन्हें थोड़ा तो बचकानी हरकतें छोड़ देनी चाहिए और जहाँ पर कोई सीरियस सिचुएशन चल रही हो या फिर लड़ाई झगड़ा चल रहा हो, वहाँ पे तो Shivani को बचकाना बिहेव नहीं करना चाहिए। लेकिन Shivani Naezy की ये बात नहीं समझ पाती और यहाँ पर Shivani उनसे बहस करना शुरू कर देती है, जिसके बाद सना सुल्तान और विशाल Shivani को साइड में लेकर जाते हैं और उन्हें समझाते हैं कि Naezy जो कुछ भी कह रहे थे उनके भले के लिए कह रहे थे कि उन्हें सबसे इज्जत से बात करनी चाहिए और थोड़ा तो उन्हें सीरियस हो जाना चाहिए। यहाँ पर बेडरूम में भी रणवीर, चंद्रिका, अरमान सभी की बहस चल रही होती है, जिसके बाद चंद्रिका आकर Naezy और Shivani को अपने साथ लेकर जाती है, जहाँ पर पायल, अरमान सभी Shivani पर यह इल्जाम लगा रहे होते हैं कि Shivani जानबूझकर सभी की लड़ाई कराने की कोशिश कर रही है घर के अंदर। पायल बताती है कि Shivani ने Poulomi पर यह इल्जाम लगाया था कि Poulomi ने कहा है कि बाथरूम में जो भी गंदगी थी वो मोनिशा की थी। बल Poulomi कहती है कि उन्होंने मोनिशा का नाम बिल्कुल भी नहीं लिया और यहाँ पर इतने सारे कैमरेज लगे। बल अगर Shivani सचमुच में ये झूठ कह रही है तो वो जरूर फंसेंगी। Poulomi का इसी बात को लेकर Shivani से काफी भयंकर बहस भी हो जाती है, जिसके बाद Poulomi अपना आपा खोती हुई नजर आती है और कह रही होती है कि Shivani जो है वो इस घर में रहने के लायक नहीं है और Poulomi जल्द ही उन पर हाथ भी उठा सकती है। भले यहाँ पर सना सुल्तान जो है वो दोनों की इस लड़ाई को शांत कराती हुई नजर आती है और कह रही होती है कि Shivani जो है वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में है, ऐसे में वो कुछ भी कर सकती है। और Poulomi क्या ये भी कहती हुई नजर आई कि अगर Shivani जो है उसमें बहुत ही ज्यादा दिमाग है और वो जानबूझकर हाथ नहीं उठाएगी क्योंकि उसे पता है कि इसकी वजह से उसे ही प्रॉब्लम हो सकती है। भला आपका Poulomi और Shivani के बीच में हुई इस बहस पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।